नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है वैम्पायर हब डॉट कॉम के ऑफिशियल Youtube Channel पे और मैं हूं आपका दोस्त अनुराग।
दोस्तों कैसे हो? फाइनली मैं आ गई एक न्यू वीडियो के साथ। इसमें हम बात कर रहे हैं जिस वैकेंसी की वो बहुत ही खास है और ये वैकेंसी आई है स्पेशली विकलांग कैंडिडेट्स के लिए और यहाँ पर काफ़ी बड़ी भर्ती आई है। दोस्तों आज की वैकेंसी आई है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के डिपार्टमेंट से, यानी कि कर्मचारी चयन आयोग के डिपार्टमेंट से, और इसके लिए बारहवीं पास उम्मीदवार अप्लाई करेंगे। फॉर्म फीस बिल्कुल फ्री है, कोई एक्सपीरियंस नहीं चाहिए, मेल या फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं और यहाँ पे सैलरी मिलती है तीस हज़ार रुपये पर मंथ की। दोस्तों काफ़ी अच्छी वैकेंसी, आज हम जानेंगे इसके ही कंप्लीट डिटेल और आपको बताएंगे कि इसका फॉर्म कैसे भरना है, तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए लास्ट तक। लेकिन सबसे पहले इसको लाइक और शेयर कर दीजिए ताकि मैं आपको रोजाना आप लोग के लिए फिजिकली हैंडीकैप्ड जॉब्स लेकर आ पाऊँ। दोस्तों फाइनली मैं आ गए अपनी वेबसाइट पे और आप देख सकते हैं यहाँ पे रिक्रूटिंग बॉडी है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन यानी कि ssc, और इसके लिए ऑल इंडिया से कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, मेल या फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे जॉब लोकेशन भी जाएगा पूरे भारत में, मतलब आप चाहे किसी भी स्टेट में रहते हो आपको आपके स्टेट में ही जॉब मिलेगी। अगर हम बात करते हैं पोस्ट डिटेल्स की तो दोस्तों यहाँ पे तीन टाइप के पोस्ट हैं। पहला पोस्ट है लोअर डिवीजन क्लर्क का, दूसरा पोस्ट है जूनियर सेक्रेटेरिएट असिस्टेंट का और तीसरा पोस्ट है डेटा एंट्री ऑपरेटर का। और यहाँ पे टोटल वैकेंसी है 135। अगर हम बात करते हैं इसके एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की तो दोस्तों इस वैकेंसी के लिए बारहवीं पास अप्लाई करेंगे और यहाँ पे सिलेक्शन बेस्ड होगा कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट व स्किल टेस्ट पर। अप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पे बिल्कुल फ्री है और यहाँ पे सैलरी आपको मिलती है लोअर डिवीज़न क्लर्क व जूनियर सेक्रेटेरिएट असिस्टेंट के लिए उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये से तिरसठ हज़ार दो सौ रुपये पर मंथ की। वहीं डेटा एंट्री ऑपरेटर के लिए सैलरी मिलती है पच्चीस हज़ार पाँच सौ से इक्यासी हज़ार एक सौ रुपये पर मंथ की। यहाँ पे आयु सीमा मांगी गई है फिजिकली हैंडीकैप्ड पीपल के लिए अठारह से सैंतीस साल। और दोस्तों यहाँ पे इसको अप्लाई करना, फॉर्म भरना चालू हो चुका है। फॉर्म भरने का लास्ट डेट जो है वो आपको है चार जनवरी 2023 और फॉर्म भरना है ऑनलाइन माध्यम से। दोस्तों इस वैकेंसी का फॉर्म भरने का लिंक आपको मिल जाएगा वीडियो के पहले कमेंट में, साथ ही वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। आपको सिंपली उस पर क्लिक करके इस वेबसाइट पे आना है और सबसे पहले यहाँ से इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन पढ़ना होगा डाउनलोड करके। उसके बाद फॉर्म भरने के लिए आपको इस लिंक पे क्लिक करके इस वैकेंसी का फॉर्म भरना है। दोस्तों अगर कोई डाउट है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। इस वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।